हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने हरियाणा ADA के लिए Hindu Marriage Act जो है वो कवर हम करने वाले हैं। ये सारे notes आपको handwritten notes अगर आपको चाहिए तो आपको telegram ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो without wasting the time let's start the Hindu Marriage Act. Hindu Marriage Act 1955 का एक्ट है। हिंदू पर अप्लाई होने वाला ये एक्ट है। हु इज़ अ हिंदू, ये वाला क्वेश्चन जो है मेंस के रूप में हम नेक्स्ट क्लास में इसको डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये हिंदू जो है विवाह अधिनियम हिंदुओं के विवाह से जुड़े हुए कानूनों को क्या-क्या प्रोविजंस हैं उनको बेसिकली ये रेगुलेट करता है। डेट ऑफ इनैक्टमेंट की या डेट ऑफ इन्फोर्समेंट इसकी दोनों सेम है, 18 मई 1955 इसकी डेट ऑफ इन्फोर्समेंट या इनैक्टमेंट है। ये पूरे देश पर अप्लाई करता है, extends to the whole of India. एक चीज़ याद रखिएगा, by the virtue of article 370 ये अब जे एंड के पर भी अप्लाई करता है। डोमिसाइल्ड की बात करूं तो एक बात याद रखिएगा, Hindu Marriage Act is a personal law. ये नहीं है, ये कोई टेरिटरीज पर रेस्ट्रिक्टेड नहीं है कि आप अगर हिंदुस्तान में हैं तो ही आप हिंदू हैं। अगर आप किसी भी मुस्लिम देश में जाते हैं या किसी यहूदी देश में जाते हैं या किसी भी देश में जाते हैं, आप कल को अमेरिका जाकर शिफ्ट हो जाएंगे तो आप ये नहीं है कि आप क्रिश्चियन बन जाएंगे। हिंदू लॉ जो है आपके साथ, it is a personal law which travels with the person. Outside the Indian territories भी अगर आप जाते हैं, जैसे ऋषि सुनक, उनके परदादा वगैरह जो है वहाँ पर जाकर बसे थे, लेकिन still he is a Hindu, क्योंकि he is by religion Hindu है, तो ये इनका पर्सनल लॉ है। Personal law is not restricted to the territories, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं application इसकी, तो ये बाय किन किन पर अप्लाई करता है? Hindu by religion, Hindu by presumption, Hindu by birth और हिंदू बाय कन्वर्जन। हिंदू जिसका धर्म है, हिंदू जिसने अपने आप को जो प्रिज्यूम करके चलता है कि मैं हिंदू हूँ, या जिसने हिंदू परिवार में जन्म लिया है या हिंदू धर्म को कन्वर्ट होकर दूसरे धर्म से हिंदू धर्म में आया है, वो बंदा जो है हिंदू कहलाता है और उसको जो मैरिज के लॉज हैं वो Hindu Marriage Act से रेगुलेट करे जाते हैं। तो अब आते हैं, अब हिंदू कौन होगा? कोई भी बुद्धिस्ट, कोई भी बुद्धिस्ट, जैन और सिख, ये तीनों जो हैं हिंदू की कैटेगरी में आते हैं भैया। अब बात करते हैं, ये यहाँ से क्वेश्चन आता है कि ये अप्लाई किस पर नहीं होता है, who is not a Hindu. तो एनी मुस्लिम, एनी क्रिश्चियन और जू, पारसी, ये सभी नॉट अ मुस्लिम क्रिश्चियन और जू, पारसी, ये सभी जो हैं गैर हिंदू धर्म में आते हैं। Who is a Hindu will always be read with the explanation. Explanation क्या कहती है? अ चाइल्ड ब्रॉट, जो भी लेजिटिमेट हो या इलेजिटिमेट हो, जिसके दोनों ही पेरेंट्स हिंदू हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन हैं या सिख हैं, वो हिंदू कहलाएगा। ऐसा कोई भी बच्चा जो जायज या इलेजिटिमेट है, जिसके दोनों पेरेंट्स हिंदू हैं, चाहे वो हिंदू होगा, चाहे वो बुद्धिस्ट, जैन और सिख किसी भी रिलीजन को फॉलो करता है, वो हिंदू कहलाता है। उसके बाद नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अब बात करते हैं, अगर इनमें से एक पेरेंट दोनों हैं तो हिंदू है ही, एक पेरेंट अगर हिंदू, जैन, सिख और बुद्धिस्ट है तो भी उस पर्सन को, तो भी उस बच्चे को हम हिंदू ही मान के चलते हैं। या फिर ऐसा कोई भी बंदा जो कि कन्वर्ट या रिकन्वर्ट होकर, जैसे अब मैं हिंदू हूँ, कल को मैं इस्लाम को कबूल कर लेती हूँ और दोबारा अगर मैं हिंदू हो जाती हूँ, तो मेरे को जैसे ही मैं हिंदू धर्म में दोबारा मेरी वापसी होगी, वैसे ही मैं Hindu Marriage act के प्रोविजन से रेगुलेट की जाऊंगी। बेसिकली ये शेड्यूल ट्राइब्स पर अप्लाई नहीं होता है, इससे रिलेटेड जो प्रोविजन है वो आर्टिकल 366 क्लॉज नंबर 2 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का स्पेसिफाई करता है। अब बात करते हैं कस्टम और यूसेज की। कस्टम और यूसेज, कस्टम और यूसेज क्या है? एक ऐसा कोई भी कस्टम जो कंटिन्यूअसली या यूनिफॉर्मली, कंटिन्यूअसली लंबे समय से, यूनिफॉर्मली लगातार, विदाउट एनी इंटरप्शन अगर यूज में आया है long period of time, has obtain the force of law. मतलब क्या कह सकते हो, ऐसी प्रथा जो लंबे समय से चलती आ रही है without any objection, without any distraction, वो प्रथा, वो प्रथा जो है क्या कहलाती है, वो प्रथा आपकी Hindu Marriage act के अकॉर्डिंगली कस्टम में बन जाती है। ऐसा कोई भी चीज़, जैसे कस्टम्स जो है वो फैमिली टू फैमिली डिफर करते हैं, स्टेट टू स्टेट जो है डिफर करते हैं, तो कस्टम्स मतलब कंटिन्यूअसली एंड यूनिफॉर्मली। लेकिन जैसे ही इसका कॉन्ट्राडिक्शन आ जाता है, जैसे सती प्रथा पहले एक कस्टम होता था, लेकिन सती प्रोहिबिशन एक्ट आया, उसके बाद इसको कॉन्ट्रावीन करते हुए सती प्रोहिबिशन एक्ट के तहत इसको एक ऑफेंस बना दिया गया। प्रोवाइजो क्या कहता है? प्रोवाइजो जैसे सर्टेन होना चाहिए and not reasonable to not reasonable या अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, oppose to the public policy नहीं होना चाहिए। भैया यहाँ पर क्या कहता है, पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट इसको नहीं होना चाहिए। प्रोवाइजो क्या कहता है, family rule it must not be discontinued by the family, family से इसको डिसकंटिन्यूड नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं फुल ब्लड और हाफ ब्लड की। फुल ब्लड में एक चीज़ याद रखिएगा, दोनों माता पिता दोनों सेम है, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, प्री में बहुत बारी आती है।
Half common ancestors by different wife, पिताजी सेम है, माता जो है डिफरेंट है, वो हाफ में आता है। और यूट्रीन ब्लड की मैं बात करूं, कॉमन एंसेस्टर्स, कॉमन एंसेस्टर्स का मतलब है कि माँ सेम है बट पिताजी जो हैं वो डिफरेंट है। ये तीनों की तीनों definition full blood, half blood और यूट्रीन ब्लड सेक्शन बेस्ड भी आपसे एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं। अब बात करते हैं एंसेस्टर की। एंसेस्टर फादर और एंसेस्टर्स मदर्स को कहा गया है। अब बात करते हैं स्पिंडा। स्पिंडा में तीन जनरेशन हम माँ की लाइन में छोड़ते हैं, ये कि आप अपनी inclusive in the line of ascendant through mother, mother की लाइन में आप तीन जो है पीढ़ियों को छोड़ा जाता है, थ्री जनरेशन्स को छोड़ा जाता है। ये तीन जनरेशन और पांच जनरेशन एग्जाम में पूछी जाती है। और फादर की फैमिली की तरफ से ये पांच जनरेशन्स आप शादी आपके ऊपर रोक लगाई जाती है। बेसिकली ये बार करता है on the marriage of blood relation. Blood relation में आप शादी नहीं कर सकते हैं। टू पर्सन स्पिंडास कब होते हैं? When they are lineal ascendant, they are known as spinda relationship. तो आज की इस क्लास को यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम फर्दर इसको कवर अप करेंगे। अगर आपको Bhardwaj Law Academy के Haryana ADA के बैच के साथ जुड़ना है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। सीआरपीसी जो है आपका फ्रेश सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है, ये ऑनगोइंग रनिंग बैच है हमारा। Law plus GK English, live plus recorded lecture, weekly test, expert faculty, सारा का सारा सिलेबस कवर अप कराया जा रहा है। टाइमिंग्स है सीआरपीसी का साढ़े आठ से साढ़े नौ। इसमें तो आपकी तीन क्लासेस दिन में होती हैं। इसमें प्री प्लस मेंस दोनों के हिसाब से आपका सिलेबस कवर अप कराया जा रहा है। साढ़े आठ से साढ़े नौ आपको सीआरपीसी होगा रात को। मॉर्निंग में सेवन फिफ्टीन टू एट फिफ्टीन आपका Hindu minority and guardianship act जो है आपका मंडे से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आपको ये बैच के साथ जुड़ना है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके क्वेरी ले सकते हैं। नंबर है 8377032873। Thank you, all the best. पढ़ते रहें, साथ बनाए रखें जब तक कि नेक्स्ट वीडियो आए। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, all the best.